सो गाइस, मेरा नाम है सूरज और आपका हमारे चैनल पे फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, ये हमारा lighter है जिसे मैंने लगभग दो साल पहले परचेज़ किया था और इसकी कंडीशन आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छी कंडीशन में है। हालांकि इसका पूरा gas ख़त्म हो चुका है, थोड़ा-थोड़ा बाकी है, जिससे आप देख सकते हो ये चलता है। दोस्तों, लाइट की वजह से आपको इसकी फ्लेम नहीं दिख रही होंगी, तो मैं लाइट बंद करके आपको बताता हूँ। देख लीजिए दोस्तों, ये काफ़ी पावरफुल है। तो इसकी आज हम रिफिलिंग करेंगे और इसके लिए मैंने लाया है ये मार्केट से lighter gas. तो ये मुझे वन फिफ्टी रुपीज़ का पड़ा। हालांकि अमेज़ॉन पर तो काफ़ी महंगा था, यानी ऑनलाइन काफ़ी महंगा है दोस्तों। साथ में उसको परचेस करने के बाद डिलीवरी चार्ज भी लगते हैं, तो ज़्यादा महंगा पड़ जाता है। मार्केट से लेके आइए, आप देख लीजिए कितना ज़्यादा है। ये पाँच सौ एम एल का है, चार सौ ग्राम, यानी काफ़ी बड़ी साइज़ में मिल गया है हमें वन फिफ्टी रुपीज़ का। अभी मैं आपको इसे खोल के बता दूँ कि इसके अंदर क्या होता है। उससे पहले आप देख सकते हो इसमें आवाज़ आ रही है। तो आपके सामने इसकी अनबॉक्सिंग चालू है दोस्तों। इसके अंदर हमें मिल जाते हैं कुछ नोज़ल्स, जो हमें इसके ऊपर लगाने के बाद lighter को रिफ़िल करना होता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा इसके बारे में कि आपको इसे जहाँ पर ज़्यादा खुली जगह होंगी वहाँ पर रिफ़िल करना है lighter को। और जैसे लाइट, दिए वगैरह जले हुए रहते हैं, माचिस जले हुए रहते हैं, यानी जहाँ पर भी फ्लेम है वहाँ पर इसे ना यूज़ करें। और स्पार्क अगर हो रहा होगा बटन्स में या आसपास में कहीं, तो वहाँ पर भी इसे यूज़ ना करें। ये हाईली फ्लेमेबल लिक्विड है, इसलिए इसे आँख से दूर रखिएगा दोस्तों। और अगर आप इसे स्टोर भी करना चाहते हो घर पे, तो 50 सेल्सियस के ऊपर वाली जगहों पर ना रखें, इसे ठंडी जगहों पर रखें। तो चलो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए हम इसे फिल करते हैं। और आपको बता दूं, फिल करने का प्रोसेस सिंपल सा है, अपसाइड डाउन करना है और इसे फिल करना है। लेकिन उससे पहले हमें इसके अंदर की gas निकालनी है। तो चलो इसके अंदर की gas निकालते हैं किसी स्क्रू ड्राइवर की मदद से। अगर दोस्तों आप इसकी gas नहीं निकालेंगे इसके अंदर की, तो ये रिफिल नहीं होगा। आपको बस इसका नोज़ल कुछ ऐसा दबा के इसके अंदर की gas निकाल लेनी है। आप देख सकते हो साउंड के साथ इसके अंदर की gas निकल गई है। अब ये रिफिल हो जाएगा दोस्तों।
हमें कोई इक्विपमेंट लगाने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, ये वैसे ही रिफ़िल हो रहा है। ये लगाने की, ये लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हो थोड़ा सा लिक अभी खाली है तो इसे भी हम भर देते हैं। इससे ही काफ़ी अच्छी तरीके से रिफ़िल हो रहा है दोस्तों, और थोड़ा भर देते हैं। अब आप देख सकते हो दोस्तों पूरा भर गया है। थोड़ा सा तो इसे खाली रखना ही चाहिए ताकि ये प्रॉपर वर्क करे। तो देखा दोस्तों हमने इसे किस तरह फिलअप कर लिया है, और ये भी आप इसी तरह फिलअप कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा दोस्तों। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।